नमस्कार मेरा अधबकुत्रा स्वागत करती हूँ आपका अमर उजाला मध्रिप्रदेश चत्तसकड में मध्रिप्रदेश में मौसम ने लोगों के परिशानी को बढ़ा दिया है एक तरफ जहां ठंड का प्रचंड जो है वो जारी है तो दूसरी और जो कोहरे ने मध्रिप्रदेश में सितम जारी कर रखा है उससे लोग परिशान है तो वहीं आज हम आपको बता रहे हैं कि मध्रिप्रदेश में कैसा रहने वाला है मौसम का हाल खास तोर पर जब न्यू येर पास में है मैं राधब कुत्रा स्वागत करती हूँ आपका मध्रिप्रदेश 36 गड़ में आपको बता दे कि मर्धिप्रदेश में 31 दिसंबर को कई हिस्सों में बारिश के साथ ही ओले गिरने का अनुमान है मौसम विभाग के मताबिक बारिश का ये सिलसिला दो जनवरी तक चुलेगा और इससे प्रदेश में ठंड का कहर बढ़ने वाला है असल में बारिश और ओले गिरने की वज़ा से पश्चिमिंग जो विभाग है जो वहाँ पर है इसका प्रभाव हो सकता है जिसका असर जो है वो 30 दिसंबर से ही शुरू हो जाएगा 30 दिसंबर से जब बारिश गिरना शुरू होगी मौसम वे भागों के मुताबिक जो है दो जनवरी तक ये सिलसिला जारी रहेगा इसके कारण उज्जेन, ग्वालियर और चंबल संभाग समित प्रदेश के कई शहरों में बादल छाय रहेंगे और बारिश होगी तो वहीं शुकरवार की सुबह कोरे और ठंड में डूबी रहेगी पूरे मद्रमदेश के जीले तो वहीं मद्रमदेश के कई शहरों में धूप नहीं निकलने से ठंड का सितम बढ़ गया है मज़प्रदेश में इन दिनों लगातार मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है साल 2030 की बिदाई जो है वो बारिश के साथ हो सकती है इसी के साथ ही जो है यहाँ पर बारिश लोगों के लिए मुसीबत खड़िस कर सकती है शुकरवार को कई शहरों में घना कोहरा जो है वो च्छाया रहेगा अगर हम विजिबिलिटी की बात करें तो विजिबिलिटी घटकर 50 मीटर से भी कम रहे गई है किन शहरों में ठंड का प्रचंड जो है वो जारी रहेगा आईए एक नजर उस पर भी डालते हैं तो मर्धिप्रदेश के खजुराओं में 50 मीटर, ग्वालियर में 100 मीटर, टिकमगर में 50 से 200 मीटर, दतिया में 200 से 500 मीटर की द्रश्चिता रहे गई है प्रदेश में सबसे कम सागर जो है वो 8 डिगरी सेल्शेस तापमान यहां पर रिकॉर्ड किया गया है इसके साथ ही दमो राजगर आदी शहरों में भी नियूतम तापमान जो है वो 10 डिगरी से नीचे रहा है भुपाल के अगर हम बात करें तो भुपाल में 12 डिगरी सेल्शेस से नीचे दर्श किया गया है तापमान अमारुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमारुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके गर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर